हेलो क्लास, आज हम आपकी हिंदी व्याकरण की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम आज आपके समान अर्थ वाले शब्द देखेंगे, जिन्हें समानार्थी शब्द या पर्यायवाची शब्द भी कहा जाता है। तो समान अर्थ वाले शब्दों का अर्थ होता है वे शब्द, जो शब्द एक सा अर्थ देते हैं उन्हें समान अर्थ वाले शब्द कहा जाता है। एक सा अर्थ देते हैं अर्थात कि जो पहला शब्द होता है उसके लिए ही अलग अलग शब्द होते हैं, लेकिन उनका जो अर्थ होता है वो भिन्न होता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको दिया हुआ है पक्षी का खग। अब आप उसे पक्षी कहें या खग कहें, लेकिन दोनों ही शब्दों के अनुसार उसका जो अर्थ है वो एक ही समान रहने वाला है। नेक्स्ट आपको दिया है बादल का घन, वृक्ष का पेड़, मोर का मयूर, हिरन का मृग, घोड़ा का अश्व और पुष्प का सुमन। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर जो दूसरा शब्द भी उसका दिया गया है, अगर दोनों का अर्थ लगाया जाए तो दोनों का अर्थ एक ही समान है। नेक्स्ट पेज पर आप देख सकते हैं आपको कई सारे समान अर्थ वाले शब्द दिए हुए हैं, जैसे आकाश का आसमान। यहाँ आकाश कहिए या आसमान, दोनों का ही अर्थ एक समान है, इसीलिए इन्हें समानार्थी शब्द कहा जाता है। घर का गृह, पर्वत का पहाड़, जल का पानी, सुबह सवेरा, प्रकाश उजाला, किताब का पुस्तक, बाग बगीचा, बेटा पुत्र, चांद चंद्रमा, सूरज सूर्य, औरत का महिला, माता का माँ, दरवाज़ा पट, मार्ग रास्ता, पत्र का चिट्ठी, आग अग्नि, मित्र सखा, वायु पवन, सांप का सर्प, आँख का नेत्र और कृष्ण का केशव। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि समान अर्थ वाले शब्द यानी कि एक ही शब्द, एक ही अर्थ वाले कई सारे शब्द हो सकते हैं। तो आपको इसी तरीके से इन सभी को अपनी कॉपी में रिराइट करते हुए एग्जाम्स के लिए लर्न करना है। साथ ही में आपको और भी कई सारे शब्द निकाल कर उनकी प्रैक्टिस करना है और नए नए शब्दों का, शब्दों के बारे में जानना है।